नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का All exam guide guru पर। दोस्तों आपके लिए इस वीडियो में प्रैक्टिस टेस्ट सेट पेपर लेकर आए हैं, साथ साथ इन्फॉर्मेशन भी है। दोस्तों दोपहर में 12 बजे मेरी Unacademy पर लाइव क्लास होती है। इस वीडियो के 15 मिनट के बाद दोपहर में 12 बजे Unacademy पर लाइव क्लास शुरू हो जाएगी। अगर आप नए हैं तो आप Unacademy पर भी पढ़ने के लिए ज़रूर जुड़ जाएं और अगर आप रेगुलर स्टूडेंट हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई लिंक पर क्लिक करके रोज़ की तरह क्लास का नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। दोस्तों Unacademy के एप्लीकेशन का मैंने अपना प्रोफाइल लिंक भी दे दिया है, तो मेरी प्रोफाइल लिंक पर क्लिक करके मुझे फॉलो भी कर लीजिएगा। अगर आपके मोबाइल में Unacademy की एप्लीकेशन नहीं है तो इसको कैसे डाउनलोड करना है मैं आपको बता देता हूं। तो सबसे फर्स्ट स्टेप है आपके लिए Unacademy के एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से फ्री में डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन एकदम फ्री है तो डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद में फिर अपना मोबाइल नंबर डालिए, रजिस्टर्ड करिए, ओटीपी आएगा, एप्लीकेशन चालू होगी तो आप मुझसे फ्री पढ़ने के लिए एग्ज़ाम सेलेक्ट करने वाले ऑप्शन पर जाएंगे, जहां पर आपको सर्च करके SSC exam select कर लेना है। SSC exam non technical आप जैसे ही सिलेक्ट करेंगे आपकी एप्लीकेशन फ्री करने के लिए कोड अप्लाई करने का ऑप्शन आएगा। तो कोड आपको अप्लाई करना है AEGG, चार अक्षर का ये कोड है, याद कर लीजिए सीक्वेंस इसका AEGG। इसी तरीके से आपको कोड एंटर करना है। जैसे ही कोड एंटर करेंगे Unacademy की एप्लीकेशन अनलॉक हो जाएगी। फिर आप मेरी हर क्लास में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई लिंक पर क्लिक करते हुए डायरेक्ट एंटर हो सकते हैं। सभी अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा, फ्री क्लास है, ज़रूर आइए। 12 बजे क्लास जल्द से शुरू हो जाएगी इस वीडियो के 15 मिनट के बाद में। तो चलिए अभी हम टेस्ट सीरीज सॉल्व करते हैं जो टेस्ट मैं आपके लिए लेकर आया हूं। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है यहाँ पर लसिका किसका वहन करती है। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो लसिका वसा का वहन करती है, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। अगला क्वेश्चन है पादपों में जाइलम का क्या काम होता है। राइट आंसर क्या है? तो पादपों में जाइलम जल के वहन का काम करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्षुद्रांत मतलब छोटी आंत के आंतरिक स्तर पर अनेक उंगली जैसी प्रवर्ध रचनाएं होती हैं, इन्हें हम क्या बोलते हैं? तो छोटी आंत में आंतरिक स्तर पर अनेक उंगली जैसी प्रवर्ध रचनाएं होती हैं, इन्हें हम दीर्घ रोम कहते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, आईसीसी की तरफ से चुनी गई विश्व की टेस्ट एकादश में निम्न में से किन भारतीय खिलाड़ियों को जगह मिली है? तो आईसीसी की तरफ से चुनी गई विश्व की टेस्ट एकादश टीम में रोहित शर्मा, आर अश्विन और ऋषभ पंत को जगह मिली है। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, मॉर्निंग कंसल्ट पॉलिटिकल इंटेलिजेंस की विश्व की तेरह नेताओं की सूची में किसे लोकप्रिय नेताओं में प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो लोकप्रिय नेताओं में प्रथम स्थान जो है नरेंद्र मोदी जी को प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मॉरिशस सरकार ने मेट्रो एक्सप्रेस परियोजना में भारत के समर्थन को लेकर एक स्टेशन का नाम इनमें से किसके नाम पर रखा है? तो मॉरिशस सरकार ने मेट्रो परियोजना में समर्थन को लेकर एक स्टेशन का नाम महात्मा गांधी जी के नाम पर रखा है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस देश की नेशनलिस्ट पार्टी की नेता रॉबर्टा मेट्सोला को यूरोपीय संघ का संसद का अध्यक्ष चुना गया है? तो यूरोपीय संघ की संसद का अध्यक्ष जो है माल्टा की बनी है ये रॉबर्टा मेट्सोला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व का प्रथम अनुवांशिक संशोधित बछड़ी का नाम क्या है? तो सबसे पहला अनुवांशिक संशोधित बछड़े का नाम जो है डॉली है। राइट आंसर हो जाएगा सबसे पहला एनिमल क्लोन बछड़ा डॉली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मछली पालन से प्रमुख रूप से क्या प्राप्ति होती है? तो राइट आंसर हो जाएगा मछली पालन से प्रमुख रूप से भोजन की ही प्राप्ति होती है। अगला क्वेश्चन, किससे विटामिन युक्त तेल प्राप्त किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा मछली से विटामिन डी युक्त तेल प्राप्त होता है। राइट आंसर हो जाएगा। मधुमेह के उपचार में इनमें से क्या उपयोगी होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मधुमेह के उपचार में इनमें से इंसुलिन उपयोगी होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जीवाणु बीटी किसका संश्लेषण करते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो जीवाणु जो है विष का संश्लेषण करते हैं। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जीव के जीवन का आधार इनमें से क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो जीव के जीवन का आधार इनमें से अनुवांशिक पदार्थ है। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या पूछा गया है प्रश्न है, रुधिर स्कंदन कारक किससे प्राप्त किया जाता है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो संयोजी डीएनए से प्राप्त होता है रुधिर स्कंदन कारक। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या पूछा गया है, किस वैज्ञानिक ने डॉली भेड़ के क्लोन को तैयार किया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो डॉली नाम के भेड़ के क्लोन को जो है ये डॉक्टर इयान विलमुट ने तैयार किया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रतिरक्षा विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो प्रतिरक्षा विज्ञान का, सॉरी, प्रतिरक्षा विज्ञान का जनक की बात तो ठीक है, लेकिन प्रतिरक्षा विज्ञान संस्थान कहाँ है? तो दिल्ली प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, कोशिकीय एवं आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर है? तो कोशिकीय एवं आणविक जीव विज्ञान केंद्र जो है ये हैदराबाद में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, आईसीसी की तरफ से विश्व की श्रेष्ठ वनडे महिला टीम में किन दो भारतीय खिलाड़ियों को जगह मिली है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा मिताली राज और झूलन गोस्वामी को जगह मिली है। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, त्रिपुरा मणिपुर मेघालय स्थापना दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो त्रिपुरा मणिपुर मेघालय स्थापना दिवस जो है 21 जनवरी को मनाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इजराइल ने तीन अत्याधुनिक पनडुब्बियों को खरीदकर जर्मनी के साथ में 20 जनवरी 2022 को कितने अरब डॉलर का समझौता किया है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा थ्री दस, थ्री पॉइंट फोर अरब डॉलर का समझौता किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रतिवर्ष किस तारीख को राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल एनडीआरएफ का स्थापना दिवस मनाया जाता है? तो एनडीआरएफ स्थापना दिवस जो है 19 जनवरी को हर साल मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस किस तारीख को मनाते हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो है 24 जनवरी को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किससे खसरा रोग फैलता है? राइट आंसर क्या है? तो प्रोटोजोआ से खसरा रोग फैलता है। राइट आंसर हो जाएगा। हाथी पग रोग एलिफेंटाइसिस का कारण क्या है? तो वॉयचेरिया प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। निम्न में से कौन सा रोग वायरस से होता है? तो राइट आंसर है इन्फ्लुएंजा रोग वायरस से होता है।
निम्न में से कौन सा रोग जीवाणुओं से नहीं होता है? तो छोटी माता रोग जो है जीवाणुओं से नहीं होता है, राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस रोग का उन्मूलन हो चुका है? तो चेचक रोग का उन्मूलन हो चुका है, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा आपके सामने प्रश्न है, अकौता या दाद का कारण क्या है? तो अकौता या दाद का कारण जो है यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, ये होता है कवक, कवक के कारण होता है अकौता या दाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एथलीट फुट नामक बीमारी इनमें से किसके कारण से होती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो एथलीट फुट नामक बीमारी जो है ये होती है फंगस के द्वारा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया है, प्रश्न है, चलिए देखते हैं। तो मियादी बुखार में शरीर के कौन सा अंग प्रभावित होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो मियादी बुखार में आंतें प्रभावित होती हैं, राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा जीवाणु जनित रोग है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए बतलाइए। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा जीवाणु जनित रोग चेचक है, सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा आपके सामने, वायरस नामक रोगाणु के फैलने का, सॉरी वायरस से इनमें से कौन सा रोग फैलता है? राइट आंसर क्या है? तो चेचक जो है वायरस से फैलने वाला रोग है, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया है, प्रश्न है, भारत में निम्न में से किस पूर्व फुटबॉलर और कोच का बहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो इनका नाम है सुभाष भौमिक, जिनका निधन हो गया है, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में हर साल 24 जनवरी को इनमें से कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केंद्र सरकार ने इंडिया गेट में अमर जवान ज्योति को स्थानांतरित करके किसकी प्रतिमा वहां पर स्थापित कर दी है? तो सुभाष चंद्र बोस जी की प्रतिमा जो है वहां पर स्थापित कर दी है, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, ये रहा आपके सामने, जिनके भी गलत हो रहे हैं सही कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, इंग्लैंड के किस पूर्व बल्लेबाज ने तत्काल प्रभाव से काउंटी टीम के हेड कोच का पद छोड़ दिया है? तो राइट आंसर हो जाएगा, इनका नाम है विक्रम सोलंकी। तो दोस्तों ये था आपका प्रैक्टिस टेस्ट सेट पेपर, क्या स्कोर रहा ज़रूर शेयर करें। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और 12 बजे Unacademy पर ज़रूर जुड़ जाएं। करेक्ट 12 बजे Unacademy पर लाइव क्लास शुरू हो जाएगी, 15 मिनट के बाद आप टाइम पर जुड़ जाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो अंत तक देखने के लिए। शेयर ज़रूर करें, लाइक ज़रूर करें। Thank you so much, thank you.